कड़ी पाबंदियों के पाद भी लोग पिना काम के सारवचनरिक स्तलों पर घूमने से बास नहीं आ रहे हैं। लेकिन अभी भी कोरोना का खत्रा टला नहीं है। ये बास शहर की कुछ लोगों को शायद नहीं समझ रही। इसले लोग बेखोफ सडकों पर खुम रहे हैं। इसी श्रुंकला में शहर के मेडिकल स्क्वेयर में भी ऐसा ही कुछ नजारा देखने को मिला। जब हमारी समवात दाता ने पुलिश प्रशासन से बात की। इस अभियान को कुछ लोगों द्वारा अच्छा प्रतिसात मिल रहा है। तो वही कुछ लोग इसका विरोध भी से जानना चाहूंगी कि किस तरीके की यह मुहिम है और पुलिस प्रशासन द्वारा किस तरीके का यहां पर कारे किया जा रहा है। इन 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 दी ना तो यह जो है हमारा जो एने हमारे पुलिस आउक्ता साहब है। उनने जो पॉइंट लगाए है नाकाबंदी के वहां तो हम पहले जो विदाउट ऐसे ही घुमते ही लोग कोई विदाउट कारण उनके उपर कारवाई होती थी और अभी से दो दिन हो गए एनमसी की टीम भी आ गई यहने उनकी भी टेस्ट कराना है कोरोना टेस्ट यहने इसके करण यह भी कम हो गया अभी कोरोना टेस्ट के करण लोग भी नहीं कम डर से भाग रहे तो भी हमारी अभी आज की 200 है कल की 250 अभो थी यह अच्छी कारवाई है और जो काम कर रहे हमारे पुलिस वाले जो धूप है यह महिन्या की बहुत ज्यादा दूप है इसमें भी होता हुगा कि जनता का सैयोग मिलता होगा कुछ लोग सायोग देते होंगे तो वहिख लोग इस इसका विरोथ भी करते होगे तो ऐसा कितने बार आप के साथ हुआ हू Tamara बहुत बाहृत हो गया एक रहने आप इंसृटका मारे कैने मई गराए था बहुत सारी इस इस तeन्त इसका आपस भी करते हैं आपसे यह बिए बूफ जगा जाती हूँ कि आप लोगों को क्या आवाहन करते क्योंहें टेस्ट करानी चाहिए नहीं कर साधिये थे किस तरीका का आवान करते हैं और उनको जबरतास्ति भी राते हम यह करो सब जाने जहें नाकापंदी में जो लोग मिलते हैं उनको भी लाते हैं टेस्ट कराते हैं और बाकी लोगों भी बोलते हैं बिन फजू लेने ऐसा काम नहीं रहा तो गुममत जो अभी नाकुर का आकड़ा जो भी है कम हो रहा पहुत कम हो रहा यह भी अच्छी है अन्हें हमारे पुलिस डिपार्मेंट और इन्मसी जो टेस्ट लिए जा रहे है वो जनता के हित के लिए ही है अगर जनता इसको सयोग करेगी तो बेशक ही शहर में कोरुना की जो स्थितिव है और कम आएगी जितने भी संक्रमित मिल रहे है दैनिक संक्रमित जितने भी मिल रहे है वो कम आएगी और प्रशासन की द्वारा इस और बीसे न्यूस नागपूर